अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं। इसके साथ हम आपको बता दें कि अभी दो नए प्रतिबंध सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से लागू किए गए, जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। इसके साथ और भी कई अपडेट हैं, वो सारी अपडेट इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दें कि आगे हम आपको दो नए प्रतिबंध के बारे में अपडेट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दें कि सऊदी के हज और उमरा मंत्रालय की तरफ से एक नई अपडेट दी गई है। मतलब ये है कि अगर आप किसी के साथ में हज उमरा करने के लिए जाते हो और वहाँ पर अगर आपने पूरा भुगतान नहीं किया है तो जो भी फर्स्ट में उमरा के लिए आवेदन किया है उसके स्तर पर आपने अगर उसी जगह पर आवेदन किया है साथ में जाने के लिए, तो ऐसे में अगर आपने भुगतान नहीं किया है तो आपका जो भी उमरा है वो रद्द किया जा सकता है। इसलिए आप सहमति के साथ पूरे पेमेंट के साथ अपना हज उमरा करें। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट अभी एक नए प्रतिबंध को लेकर है, उसके बाद हम आपको दूसरे प्रतिबंध के बारे में बताएंगे। तो पहले प्रतिबंध में बताया गया है कि सऊदी अरब में जितने भी हज उमरा करने के लिए आते हैं उनके लिए अभी सुरक्षा के निर्देश का पालन करने के लिए यह अपडेट दिया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि सभी हज यात्रियों के लिए जो सुरक्षा है वो प्रदान किया जाएगा, इसलिए यह आदेश जारी किया गया है। मतलब सऊदी अरब में अगर किसी भी जगह खेमे में या किसी भी जगह आप जाते हो तो वहाँ पर आप किसी भी तरीके का गैस सिलेंडर यूज ना करें। इस पर अभी-अभी प्रतिबंध जारी किया गया है सऊदी एजेंसियों की तरफ से, और तीर्थ यात्रियों के जितने भी टेंट हैं उनके लिए अभी आदेश जारी किया गया है। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट भी एक नए प्रतिबंध को लेकर है। सबसे पहले हम आपको बता दें कि यह जो आदेश दिया गया है वो 24 जून 2021 से प्रभावी हो जाएगा, मतलब लागू कर दिया जाएगा और लागू कर भी दिया गया है। मतलब यह है कि अगर आप सऊदी अरब में रहते हो तो आपको अभी सावधान रहना है, क्योंकि आपके लिए अभी अस्थायी रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। सऊदी अरब में हज उमरा में काफ़ी ज़्यादा लोग अभी आ चुके हैं और लगभग टोटल यहाँ पर कुल 10 लाख तीर्थ यात्रा हज करने की इजाज़त भी दी गई थी, जिसमें आठ लाख पचास हज़ार विदेशी होने की उम्मीद है। मतलब 24 जून से जो प्रतिबंध लगाया गया है वो सिर्फ उन लोगों के लिए है जो सऊदी अरब में अभी रहते हैं, हज उमरा करने के लिए जाना चाहते हैं। मतलब अगर सऊदी अरब में रहते हो, अजनबी हो, तो आप पर अभी अस्थायी रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। और ये बताया गया है आंतरिक मंत्रालय की तरफ से कि बीसवें धू अल हिज्जा से खोला जाएगा। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक बेहद अच्छी अपडेट है, क्योंकि सऊदी नागरिक जितने भी हैं वो 9 जुलाई से अब बिना वीजा के थाईलैंड में अपना सफ़र कर सकते हैं और यहां पर 30 दिन तक वहां पर रह भी सकते हैं। तो यह एक बेहद अच्छी अपडेट है जितने भी सऊदी नागरिक हैं उनके लिए।